Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Google chrome को डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो Google chrome को डाउनलोड करने के लिए आपको जो आपके विंडोज़ में अभी एग्जिस्टिंग ब्राउज़र है उसे ओपन करना पड़ेगा। तो जैसे कि मेरे पास अभी माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र इंस्टॉल है तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे मुझे सर्च बॉक्स में टाइप करना है download Google chrome. तो जैसे ही मैं download Google chrome लिख के एंटर करता हूँ तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट से इसे डाउनलोड करना है। जैसे ऑफिशियल वेबसाइट ये है गूगल डॉट कॉम और यहाँ पे लिखा भी हुआ है Google Chrome web browser. तो आप इस लिंक को क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये कुछ इंटरफेस इसका ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको download chrome का ऑप्शन आ रहा है फॉर विंडोज़, Windows 10, 8.1, 8, 7 और 64 बिट। तो यहाँ से आप जैसे ही इसको क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी। या तो आप यहाँ से सीधा ओपन फोल्डर कर सकते हैं और सेटअप को रन कर सकते हैं, या यहीं से ही आप डायरेक्ट इसको रन कर सकते हैं। तो आइए इसकी इंस्टॉलेशन स्टार्ट करते हैं। तो ये जैसे ही मैंने यहाँ पे इसको क्लिक किया तो यहाँ पे आपसे पूछेगा येस या नो, तो आप इसको येस करेंगे यहाँ से और ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी इसकी। और ये बहुत ही फास्ट है, आजकल ब्राउज़र आप जानते ही हैं, chrome बहुत ही लोग यूज़ करते हैं, अदर ब्राउज़र भी यूज़ करते हैं बट chrome मोस्टली लोग यूज़ करते हैं आजकल। तो ये डाउनलोड हो रहा है। तो अब ये डाउनलोडिंग कंप्लीट हो गया और अब ये इंस्टॉल कर रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये इंस्टॉल हो चुका है। अब हम इस माइक्रोसॉफ्ट एज को बंद कर देते हैं। तो इस तरह से ये chrome डाउनलोड हो चुका है। इसको हम मैक्सिमाइज़ कर देते हैं। तो ये इसका स्टार्टअप स्क्रीन है, गेट स्टार्टेड। तो जैसे ही आप यहाँ से गेट स्टार्ट करेंगे तो इमीडिएटली आपका ये ब्राउज़र रेडी हो जाएगा यूज़ करने के लिए। सो दैट्स इट. ये था हमारा शॉर्ट छोटा सा ट्यूटोरियल वीडियो जिसमें कि आपने देखा कि कैसे chrome को डाउनलोड करना है और कैसे उसको विंडोज़ में इंस्टॉल करना है। तो होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मुझे कमेंट करके बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में। Thank you.